Please like and subscribe the channel. Hello, hi, welcome back. This is Rajkamal. Uh, today I will discuss here the topic magnet. तो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शंस है, हालांकि ये थियोरेटिकल है, आ, लेकिन आ, मैं इसमें numerical पोर्शन को ही ओनली कवर करूंगा। स्पेशली मैंने numerical पोर्शन लिखा है क्योंकि बच्चों को numerical में इसमें डाउट्स हो रहे हैं। थियोरेटिकल पोर्शन तो आप थ्योरी की बुक्स में भी पढ़ते हैं, थ्योरी आप नो डाउट ऑप्शंस भी देख के आप कर सकते हैं, लेकिन numerical क्वेश्चन जो है उस पर कुछ ऐसे फॉर्मूले हैं जो नॉर्मल उसके डायमेंशंस पूछे जाते हैं, उसके आपसे यूनिट पूछे जाते हैं, फिर उसके कुछ फॉर्मूले से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स होते हैं। मैं उसको डिस्कस करने यहाँ जा रहा हूँ। ओके गाइस, तो चूंकि आपके पास टाइम है तो मैं भी आपके साथ इसी तरीके से लगा हूँ कि आ, आपका ये चीज़ें जल्दी से जल्दी कवर हो सके। तो आज पूरी रात में मुझे जितने हो सके मैं मैक्सिमम वीडियो को अपलोड अटैच करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि कल मेरा भी वर्किंग डे हो जाएगा, मंडे हो जाएगा। तो आज संडे मैंने पूरी कोशिश की और मैं चाहता हूँ कि रात भर में जितना और मैं कर सकूँ आपके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि मैग्नेट से पहला टॉपिक, पहला ही क्वेश्चन किस टाइप से बनते हैं हमारे। देखिए थियोरेटिकल क्वेश्चन है, इसे ये सब ध्यान रखना है। जैसे कि एक गॉस कितने के बराबर होता है, तो एक गॉस जो होते हैं टेस्ला में ten to power one gauss बराबर होता है आपको ten to power minus four tesla. एक चीज़ और याद रखने की है, टेस्ला बड़ा यूनिट है और गॉस छोटा यूनिट है। सीजीएस यूनिट है गॉस, टेस्ला बड़ा यूनिट है। तो टेस्ला अगर बड़ा है तो गुना हमेशा क्या होगा, छोटा इकाई, टेन पावर माइनस फोर। या फिर आपसे पूछ लेता एक टेस्ला बराबर वाट गॉस, कितना गॉस होता है, तो ये छोटा यूनिट है गॉस, टेस्ला बड़ा है, तो इसमें गुना कितना हो जाता है टेन पावर फोर से। तो इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं। तो पहला का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन के। ये numerical जितने हैं उसी को मैं डिस्कस कर रहा हूँ। थर्टीन कह रहा है किसी चुंबकीय क्षेत्र का फ्लक्स घनत्व का मान ज्ञात करें यदि यदि उसका चुंबकीय फ्लक्स इतना वेबर तथा इसका प्रभाव अंतर्गत वृत्तीय क्षेत्र त्रिज्या इतना है। देखिए इसके फॉर्मूले हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यह फार्मूला आपको याद रखना है। मैं ट्रिक से करा देता हूँ। A into B, A B आप याद रखो, ए बी बराबर क्या होता है फाइव, ए बी बराबर क्या होता है phi. A B, A B C alphabet आप अगर आप बात करते हैं तो ए बी सी डी जो आप बोलते हैं तो ए बी बराबर क्या है फाइव। तो यहाँ पे देखें ए क्या है, क्रॉस सेक्शनल एरिया, ए क्या है एरिया कोर का, किसी कोर का। बी क्या है फ्लक्स डेंसिटी, बी क्या होता है फ्लक्स डेंसिटी, और फाई क्या है फ्लक्स, फाई क्या है फ्लक्स। फ्लक्स की इकाई क्या होती है वेबर फ्लक्स डेंसिटी की इकाई क्या होती है, टेस्ला, और एरिया तो मीटर स्क्वायर में। तो ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, phi equal to B into A. ये यही घूम फिर के आते रहता है, बी बराबर क्या, फाइव बाय ए। तो ये याद रखें, अगर इसका वेबर पर मीटर स्क्वायर होता है फ्लक्स डेंसिटी का इकाई, ठीक है ना, उसी को टेस्ला बोला जाता है। टेस्ला ये कई तरीके से घुमा के पूछा जाएगा। टेस्ला, ये देखिए फ्लक्स डेंसिटी को टेस्ला बोलते हैं, वो क्या होगा, वेबर पर मीटर स्क्वायर, ऐसे बोलते हैं दूसरे तरीके से। तो चलिए हमारा क्वेश्चन बोला है फ्लक्स घनत्व का मान, यानी बी, फ्लक्स घनत्व बी है, उसको कैसे निकालेंगे, बी बराबर फाइव बाय ए, फ्लक्स घनत्व ये होगा। फ्लक्स घनत्व का मान ज्ञात करें यदि चुंबकीय फ्लक्स का मान है जो दिया हुआ वेबर में, चलिए one five four cross ten to power minus three divided by pi R square. तो आप कर सकते हैं इसको, देखिए वन फाइव फोर और चलिए ऊपर में था टेन टू पावर थ्री तो नीचे हज़ार कर रहा हूँ। पाई का मान क्या है बाईस, ऊपर सात, और आर रेडियस दिया है आर यानी सात गुना सात, तो एक सेवन एक सेवन इससे कैंसिल आउट हो रहा है। उसके बाद देखिए बाईस सत्तर होते हैं, सात दूनी चौदह, एक सौ चौवन है ना, और ये एक सौ चौवन से कैंसिल आउट, तो बचा क्या टेन पावर माइनस थ्री, क्योंकि थाउजेंड नीचे है तो बचा क्या टेन पावर माइनस थ्री। अब इकाई क्या होगी, तो वेबर पर मीटर स्क्वायर, यहाँ से इकाई देख ले, फ्लक्स का इकाई वेबर, एरिया का मीटर स्क्वायर, तो वेबर पर metre square, ten power minus three weber पर मीटर स्क्वायर। तो राइट आंसर क्या होगा, बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी कॉइल के द्वारा इतना वेबर का फ्लक्स उत्पन्न करने के लिए कितने एमएमएफ की आवश्यकता होगी यदि उसका रिलक्टेंस ये है। तो एक चीज़ और देखें, आपको एक और इंटरेस्टिंग फॉर्मूला दे रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर चीज़ में काम आएगा। आप देखते हैं कि कहीं करंट का फॉर्मूला क्या होता है, करंट का फॉर्मूला होता है ईएमएफ यानी वोल्टेज बटा रेजिस्टेंस, प्रतिरोध। वैसे ही मैग्नेटिक सर्किट में क्या होता है, फ्लक्स, फ्लक्स बराबर क्या होता है, एमएमएफ मैग्नेटोमोटिव फोर्स बटा रिलक्टेंस, उस परिपथ का रिलक्टेंस। यहाँ आपसे एग्जाम में पूछता है करंट का समानुपात मैग्नेटिक सर्किट में कौन होता है, फ्लक्स। रेजिस्टेंस का मैग्नेटिक सर्किट में प्रतिरोध समानुपात कौन होता है, रिलक्टेंस। और ईएमएफ का समानुपाती मैग्नेटिक सर्किट में क्या होता है, एमएमएफ। तो ये भी चीज़ें ध्यान रखें, ये भी कई बार पूछे जाते हैं। तो चलिए इसी फॉर्मूला का उपयोग करके, आप इस फॉर्मूला का उपयोग करके आज का आंसर दे सकते हैं। किसी कॉइल में इतना वेबर, ये तो फाई का मान हुआ, फ्लक्स उत्पन्न करने के लिए कितने एमएमएफ की जरूरत होगी यदि उसका रिलक्टेंस ये है, तो बताइए एमएमएफ का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एमएमएफ का फ्लक्स इनटू Flux into reluctance. Flux का मान कितना है, 400 cross ten to the power minus five cross reluctance का फॉर्मूला वैल्यू कितना है, 1.25 और ten to power cross ten to the power five, तो ये ten to the power five तो कैंसिल आउट हो गए और 1.25 चार से गुना होगा तो चार सौ एक चार सौ पाँच सौ, तो वैल्यू कितने गए 580। तो ये तो सीधा ही वैल्यू आ रहा है। 400 को एक 1.5 से करेंगे तो 400 इंटू पच्चीस का 400 से तो हो गया, हो गया 100, तो ये हो गया 580। कितना सिंपल है। आप यूनिट भी देख के वैल्यू निकाल सकते हैं कि 80 पर वेबर निकालना है, ये कैसे निकलेगा, 80 एम्पियर टर्न निकलेगा कैसे, तो आप क्या कर सकते हैं उसको गुना कर देंगे वेबर से, यानी फ्लक्स को इससे गुना कर देंगे तो आपका एम्पियर टर्न बच जाएगा। तो इकाई भी देख के इसका आंसर आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो right answer will be A. Next question कह रहा है, यदि किसी विद्युत चुंबक पर लपेटों की संख्या 40 हो और उसमें से प्रवाहित विद्युत धारा इतना हो तो चुंबकीय विद्युत बाहर बल ज्ञात करें। तो देखिए एक और फार्मूला आपको मैं बता देता हूँ, एमएमएफ का एक और फार्मूला होता है मैग्नेटिक मोटिव फोर्स का, N into I, N into I. ये क्या होता है, एक तो वो फार्मूला था एमएमएफ बराबर फ्लक्स इंटू आपका रिलक्टेंस। एक ये फार्मूला है टर्नों की संख्या, ये देखिए एमएफ की इस कंडक्टर में अगर आप करंट पास कराएंगे तो कितनी टर्नों की संख्या है और यहाँ से कितने विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं, वही इससे जो भी बल लगाता है फ्लक्स का उसी को बोलते हैं एमएमएफ। तो आप देखें यहाँ पर एमएमएफ निकालने के लिए हमने बताया एन इंटू आई यानी 5 एम्पियर, आई इंटू एन 40 टर्न, तो पाँच चौका बीस यानी 20 क्या हो गया एम्पियर, और टर्न चूंकि गण इसका इकाई एम्पियर में है और ये कितना है टर्नों की संख्या को टी से भी नोट कर देते हैं तो एम्पियर टर्न हो गया, तो 200 एम्पियर टर्न। तो right answer will be A. Next question देखिए क्या कह रहा है, यदि किसी चुंबक में उत्पन्न विद्युत वाहक बल का मान 640 एटी एम्पियर टर्न है, यदि उसका चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स कितना है, इतना वेबर हो तो चुंबक का रिलक्टेंस क्या होगा। तो रिलक्टेंस का फॉर्मूला तो अभी हमने देखा ही, हमने फॉर्मूला देखा क्या, फ्लक्स बराबर MMF divided by reluctance. तो रिलक्टेंस बराबर क्या, एमएमएफ डिवाइडेड बाय फ्लक्स। तो एमएमएफ का मान कितना है 640 एटी, फ्लक्स का मान कितना है 16 cross ten to power minus six weber.
तो अब बताइए रिलक्टेंस की इकाई भी पूछता है तो एम्पियर टर्न बटा वेबर, एक तो इकाई भी के लिए भी हो गया, तो बहुत चीज़ों को ध्यान रखना है यहाँ से। उसके बाद सोलह चौक चौंसठ चालीस हो गए, चालीस क्रॉस टेन टू पावर क्या हो जाएगा फिर ऐसे कंडीशन में अगर मैं देखता हूँ तो चालीस cross ten to power minus six था तो ऊपर गया तो प्लस सिक्स, तो ये माइनस सिक्स को ऊपर लेके चला जाता हूँ ten to power plus six, और इकाई एम्पियर टर्न पर वेबर। तो राइट आंसर क्या दिख रहा है हमको, बी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख देखते हैं, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट क्या होता है। तो फ्लक्स का भी हमने देखा क्या होता है, फाइव बराबर बी इंटू ए, इसी को मैंने बोलते हैं वेबर, है ना, ये ध्यान रहे एसआई यूनिट क्या होता है फ्लक्स का, वेबर। तो D is the right answer. Next बोला गया है कि यदि किसी चुंबकीय फ्लक्स का मान फाई, इसके प्रवाह के अंतर्गत क्षेत्र ए, तो चुंबकीय फ्लक्स का तो बी बराबर क्या होता है, फाई बाय ए। तो राइट आंसर क्या देख रहा है, ये तो सिंपल फार्मूला है। तो ये चीज़ फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप से फार्मूला घुमा फिरा के आपसे पूछा जाता है, तो ध्यान रहे इस चीज़ का। नेक्स्ट पूछा गया, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रहे, फ्री स्पेस की परमिबिलिटी क्या होती है। फ्री स्पेस की परमिबिलिटी जो होता है हम बोलते हैं म्यू नॉट का मान फ्री स्पेस, क्योंकि म्यू बराबर होता है mu naught into mu R. Mu R बोलते हैं रिलेटिव परमिबिलिटी ऑफ एयर, जो हमेशा एक होता है, और म्यू आर का मान होता है वो होता है फोर पाई, ये याद रखना आपको, cross ten to power minus seven henry metre, ये याद रहे आपको, ये वैल्यू होता है। तो फ्री स्पेस की परमिबिलिटी कितनी होती है, four pi cross ten power minus seven henry per metre, ये ध्यान रहे आपको, ध्यान रहे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सेवेंटी फोर, रिलक्टेंस की इकाई क्या होती है। तो अभी बताओ, आपने एक फॉर्मूला देखा था रिलक्टेंस की इकाई, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या था, M M F divided by reluctance. तो हमने रिलक्टेंस का फॉर्मूला निकाला था, क्या हो गया, M M F divided by weber, flux का इकाई वेबर। तो एम एम एफ को हम क्या बोलते हैं, एम्पियर टर्न बटा वेबर। तो ये हमारा क्या हो गया राइट आंसर डी। ये तो हो ही नहीं सकता, ये होने मैक्सवेल है तो पर ये रिलक्टेंस का तो नहीं है, पर आगे मैक्सवेल आएगा हमारे लिए, है ना। नेक्स्ट कहा गया है इतना एम्पियर की धारा को इतना मीटर लंबे चक्र तार में इतना टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र पर समकोणिक। देखिए एक चुंबकीय क्षेत्र है जिसमें कुंडली है, मान लीजिए कुंडली बहुत ज़्यादा घनत्व के साथ है, यहाँ एक एन पोल है, यहाँ एक एस पोल है, यहाँ एन है एस है, फ्लक्स जा रहा है। तो जब ये घूर्णन करेगा और ये कट करेगा, इसको कट करेगा, तो इस कंडक्टर पे कितना फोर्स डेवलप हो रहा है उसके लिए पूछा है। तो फोर्स का फॉर्मूला होता है B I L sine theta. और यहाँ देखिए समकोण पर बोला है तो समकोण पर साइन 90 हो गया, और साइन 90 का मान तो हम जानते हैं कितना होता है वन। तो यहाँ तो हम फॉर्मूला क्या बच गया, बी आई एल. बी क्या है, फ्लक्स डेंसिटी। फ्लक्स डेंसिटी कितना दिया हुआ है, 150 टेस्ला। करंट का मान कितना दिया हुआ है, 50 एम्पियर। एल लेंथ कितना दिया हुआ है, 2 मीटर। तो अब देखें टोटल वैल्यू कितना हो गया, 2 मीटर सिर्फ दिया हुआ है। ओके, अब देखें कितना हुआ, पचास दूनी सौ और डेढ़ सौ, तो कितना हो गया पंद्रह सौ। पचास दूनी सौ और पंद्रह से पंद्रह सौ, एक और जीरो है, पंद्रह हज़ार हो गए। तो पंद्रह हज़ार कौन सा आंसर है हमारा, डी पंद्रह, फिफ्टीन थाउजेंड। ओके, बहुत ही सिंपल है एकदम, बस एक ही फॉर्मूला घुमा फिरा के आपको पूछा जा रहा है और दो तीन फॉर्मूला का एप्लीकेशन, उसको आप ध्यान रख ले जो मैंने इकट्ठा करवाया है, और लास्ट में भी नहीं होगा तो लिख दूंगा, आप उसको याद रखें। एक इस्पात की छड़ को चुंबकीय छड़ बनाने के लिए, चुंबकीय बनाने के लिए इतना एम्पियर की आवश्यकता है होती है। इतना प्रतिरोध, इतना लपेटों वाले कॉइल की कुंडली को चुंबकीय के लिए कितना वोल्टेज की आवश्यकता है। तो देखिए चुंबकीय क्षेत्र को कितने एम एम एफ कितना है इसका, 500 एम्पियर की आवश्यकता होती है। लपेटों की संख्या कितनी है, तो देखिए एम एम एफ बराबर होता है हमारा कितना है, 500 एम्पियर टर्न। हम जानते हैं ये फॉर्मूला किसके बराबर होता है, एन इंटू आई। अब इसमें लपेटों की संख्या दे रखा है, तो अब देखिए लपेटों की संख्या भी दे रखा है, तो इसमें धारा कितनी प्रवाहित होगी कि इतना लपेटों की संख्या है, तो 500 बटे टर्नों की संख्या 50, तो बच गए कितने, 10। 10 एम्पियर इससे धारा गुजारा जाए और इतना प्रतिरोध होगा तो उस चुंबकीय में आ, उस कॉइल के अंदर 500 एम्पियर टर्न की चुंबकीय फोर्स जो बनेगा। तो हमारा करंट हो गया, और मैं इसका बोला गया है कि प्रतिरोध जो है वो कितना है, ये दिया प्रतिरोध बोला है, रिएक्टेंस होता है कॉइल का, ये होता है, अभी हमने देखा 30 ओम है इन्होंने दिया है। करंट हमने देख लिया कितना गुजरा इतना बनाने के लिए, 50 टर्नों से अगर डिवाइड कर दिया तो हमने देखा 10 एम्पियर है। तो टोटल कितने वोल्टेज की आवश्यकता होगी इस कॉइल पे, कितने, तो ये रिएक्टेंस है इंटू इसमें जो धारा बहेगी 10 एम्पियर, तो 10 इंटू तीन सौ कितना हो गया, 300 वोल्ट की ज़रूरत होगी इस कॉइल पर वोल्टेज इम्प्लीमेंट करने की। यानी एक कॉइल है जिसमें टर्नों की संख्या इतनी है, 50 टर्न है, इसका एक्सेल रिएक्टेंस होना चाहिए, प्रतिरोध लिखा है एक्सेल होना चाहिए, इंडक्टिव रिएक्टेंस, ये कितना 30 ओम, 50 टर्न है। तो यहाँ बोला है कितना वोल्टेज इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर जो वोल्टेज इंप्लीमेंट करना पड़ेगा वो 300 वोल्ट इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। ओके, तो right answer will be 300। Next question बोला गया इतना वेबर का फ्लक्स उत्पन्न करने के लिए कुंडली का प्रयोग किया जाता है। यदि कुंडली में बहने वाला धारा इतना एम्पियर हो और कुंडली लपेटों की संख्या 200 हो तो फ्लक्स, तो फ्लक्स उत्पन्न करने वाला कुल ईएमएफ, चूंकि कुंड देखिए ईएमएफ नहीं होगा एमएमएफ होगा, यहाँ पे फिर मिस्टेक है, ईएमएफ नहीं यहाँ पे एमएमएफ होगा, मैग्नेटिक मोटर फोर्स। तो बोला गया है क्या यहाँ पे क्या कितनी एमएमएफ की जरूरत हुई, कि इकाई भी देखिए एम पर टर्न में दिया हुआ है तो एमएमएफ ही होगा। अब देखिए यहाँ पर क्या गया है, बोला है इतना फ्लक्स इतना वेबर उत्पन्न करने के लिए एक कुंडली में कितना करंट देना पड़ता है, 3 एम्पियर। तो कुल लपेटों की संख्या अगर 200 हो तो फ्लक्स उत्पन्न करने के लिए कुल एमएमएफ कितनी जरूरत पड़ेगी। तो आपसे एमएमएफ पूछ रहा है, तो एमएमएफ बराबर क्या होता है आप ही देखें, एन इंटू आई, लपेटों की संख्या तो इसने दे रखा है कितना 200, क्योंकि इतना वेबर उत्पन्न करने के लिए इसने करंट दिया है 3 एम्पियर, और बोला है कितना एमएमएफ होगा जब टर्नों की संख्या इतनी होगी, तो 200 टर्न है और कितना 3 एम्पियर, तो कितना हो गया 600 एम्पियर टर्न। ये हमारा क्या हो गया एमएमएफ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बी। कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना है, कुछ फॉर्मूले याद रखने हैं, कौन फ्लक्स होता है कौन डेंसिटी होता है, ये पता रखना आपको। बहुत ही सिंपल तरीके से आप बना सकते हैं इसको। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक चुंबकीय रिंग का रिलक्टेंस इतना है, काय, कायल को इतना वेबर, एक कॉयल होता, चलिए कॉयल, कॉयल को इतना वेबर फ्लक्स उत्पन्न करने के लिए एमएमएफ के लिए कितनी आवश्यकता होगी। तो देखिए ये दिया रिलक्टेंस दे दिया, वेबर दे दिया, एमएमएफ पूछ रहा है, तो एमएमएफ का फॉर्मूला इसको एफ से भी डिनोट करते हैं, कैपिटल एफ से। एमएमएफ क्या हो गया फाइव इंटू रिलक्टेंस। फ्लक्स का मान कितना है one six seven point five cross ten to the power sorry plus four में है, और रिलक्टेंस का मान कितना दिया हुआ है, वेबर का मान जो है, ये तो फ्लक्स है, वेबर का मान जो इसमें है और रिलक्टेंस के साथ साथ वेबर भी दिया हुआ है, तो eight cross ten to the power minus four, तो ten power minus four plus four cancel out, तो क्या हो गया एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच गुना आठ, तो आठ ये डेढ़ डेढ़ सौ से भी ज़्यादा है, आठ से गुना तो आठ डेढ़ बारह सौ, बारह सौ से भी ज़्यादा होना चाहिए, तो बारह सौ से एक रफ आइडिया बता रहा हूँ, हज़ार हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, एक सौ चौंतीस तो बहुत कम हो गया, एक सौ तेरह ये भी नहीं हो गया, तो यानी बारह सौ से ऊपर, तो यानी ऑप्शन भी देखिए आप राइट आंसर लगा सकते हैं, यानी आप अगर इसको कैलकुलेट करा जाए तो यही वैल्यू होगा, यानी एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच गुना आठ। फिर भी हम डाटा कैलकुलेट करते हैं एक बार आ, इसके रिगार्डिंग, एक सेकेंड कैलकुलेटर, एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच गुना आठ तेरह सौ चालीस। तो राइट आंसर हमारा क्या दे रहा है, तेरह सौ चालीस, जो कि सही है इसमें से एक option. Okay guys, next question कह रहा है हिस्टेरिसिस लूप का क्षेत्रफल पदार्थ के किस गुण को मापता है। तो देखिए बी एच कर्व जब आप बनाते हैं तो बी एच कर्व क्या कहता है, देखिए एक एच कर्व एक बी एच बी कर्व, तो कि कोई कॉइल या कोई भी मैग्नेट या कोई भी मटेरियल में एक बार एनर्जाइज्ड हो गया तो ये दोबारा से जीरो नहीं होता। तो यही होते हैं बी एच कर्व कि एक बार एनर्जी आ गया तो अब ये क्या होता है, ये जीरो नहीं होगा, ये कुछ ना कुछ एनर्जी को स्टोर करता है। तो यही लूप, ये जो एरिया दिख रहा है, ये जितना बड़ा एरिया बनाता है, ये लूप कहें या इसको समानुपाती एरिया कहें, एरिया जितना बड़ा इसका होगा लॉस भी उसके समानुपाती उतना ही ज़्यादा होता है। अगर एरिया जितना इसका छोटा बनेगा, मान लीजिए कोई बी एच कर्व इतना ही छोटा बन गया तो उसका लॉसेस भी कम होगा। तो ये किसको दिखाता है, व्यय ऊर्जा को, कितनी खर्च हो रही है, जितना बड़ा लूप बनाएगा उतना ही लॉसेस बढ़ते हैं। इसको हम बोलते हैं हिस्टेरिसिस लूप को कम करते हैं। इसलिए सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल का उपयोग करते हैं लूप को छोटा करने के लिए। क्या करते हैं, सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल का उपयोग करते हैं, नरम लोहा का उपयोग करते हैं हिस्टेरिसिस लॉस को कम करने के लिए। तो right answer will be D. निम्नलिखित में से असत्य कौन सा है? एक वेबर में इतना मैक्सवेल होते हैं, ध्यान रहे आप, इसका मैक्सवेल सीजीएस इकाई है, सीजीएस इकाई है मैक्सवेल, तो वेबर इतने, इतने के बराबर होता है। एक टेस्ला टेन पावर फोर गॉस के बराबर होता है, ये गैस लिखा है, गॉस के बराबर होता है, बाय मिस्टेक हो गया है ना, तो गॉस होते हैं। एक टेस्ला कितने इसके बराबर। एम्पियर टर्न जो है आपका, एक एम्पियर टर्न जो होता है या फोर पाई रिवर्स इसके बराबर नहीं होता, तो असत्य क्या हमारा सी। तो एक सौ इसमें ये ध्यान रहे आपको देखना कि एक मिस्टेक भी है कहीं मिलेगा, आ, एक सॉरी बैटरी डाउन हो रहे हैं, आपसे एक आ, मिलेगा आपसे एक, एक पॉइंट कि एक वेबर कितने ten power minus eight Maxwell, तो इसको करेक्ट कर, कर, करेक्शन कर ले, माइनस नहीं होता प्लस होता है। ये अभी तो सही है इस ऑप्शन में क्वेश्चन में, पर कहीं आपको मिलेगा टेन पावर माइनस एट, तो ये कंफ्यूजन दूर कर लें। एक मैक्सवेल एक वेबर बराबर ten power plus eight Maxwell होता है, ये ध्यान रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक मैक्सवेल, मैक्सवेल समतुल्य है कितने वेबर का, तो ये देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, ये एक मैक्सवेल जो होता है ten power minus eight weber का, क्योंकि वेबर बड़ा यूनिट है तो उससे गुना क्या होगा, छोटा unit, ten power minus eight. लेकिन वही पूछता एक वेबर बराबर क्या होता है, तो हम मैक्सवेल लिखते हैं, मैक्सवेल में छोटा इकाई है तो इसमें गुना करेंगे क्या, टेन पावर प्लस एट्स, ये ध्यान रहे। तो ये सारे सही है, इसका भी ये गलत था और इसका राइट आंसर ए है 110।
तो ओके गाइस, बैटरी भी इसके जा रहा है, मैं कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए अपडेट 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 करूँ इन सब चीज़ को। कुछ फॉर्मूला को आप ज़रूर रिमेंबर करें, जैसे कि फाइव बराबर क्या होता है, आ, एक एल आई होते हैं इंडक्टर इंटू करेंट, और दूसरा फाइव बराबर क्या होता है एम एम एफ बटा रिलक्टेंस। इसको समानुपाती याद नहीं रहे तो आई से करना सर्किट से, ये होता है E M F divided by resistance. तो इसी तरीके से यहाँ कलर करंट है तो फ्लक्स है, यहाँ रिलक्टेंस है तो रेजिस्टेंस है, यहाँ एम एम एफ है तो ई एम एफ है, ऐसे याद रख सकते हैं। और क्या फॉर्मूला होता है, एक इंडक्टर का फॉर्मूला भी आप ध्यान रख सकते हैं, mu naught into mu R into टर्नों की संख्या का स्क्वायर बटा एरिया होता है। तो इंडक्टर का भी फॉर्मूला आप याद रख सकते हैं। कई बार पूछता है कि टर्नों की संख्या दो गुना कर दूंगा तो इंडक्टर का मान कितना होगा, चार गुना। एरिया अगर बढ़ा दूंगा तो इंडक्टर क्या होगा, घटेगा। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। फिर कुछ क्वेश्चंस Numerical इस टाइप से होते हैं, ये फाइव बराबर B into flux density into area, इससे रिलेटेड इसकी इकाई एकदम श्योर शॉर्ट दो तीन दो तीन क्वेश्चन इससे दो या थ्री मार्क्स के क्वेश्चन इसके आ सकते हैं, तो आप ये ध्यान रखें, इस चीज़ को करें। थियोरेटिकल क्वेश्चन भी एक बार कर सकते हैं आप इस चीज़ को। तो मैग्नेट ये है आपके लिए, मैं जल्दी ही और आगे नेक्स्ट वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। Okay guys, have a nice day. काफ़ी रात हो चुका है।
Thank you for watching us. Please like and subscribe it.